18 फरवरी को बरसेगी भोले की कृपा। बहुत शुभ योग में है महाशिवरात्रि। महाशिवरात्रि हिंदुओं का सबसे बड़ा पर्व है। महाशिवरात्रि को गौरी शंकर की शादी के रूप में मनाते हैं। महाशिवरात्रि शिव और शक्ति के मिलन की रात होती है।
सभी दर्शकों को मेरा गुरमीत बेदी का नमस्कार। महाशिवरात्रि हिंदुओं के सबसे बड़े पर्वों में से एक है। शिवरात्रि शिव और शक्ति के मिलन का एक महान पर्व है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती का विवाह हुआ था, इसलिए भक्तगण जो है वो महाशिवरात्रि को गौरी शंकर की शादी की सालगिरह के रूप में भी मनाते हैं। हिंदू धर्म में तीन देवताओं ब्रह्मा, विष्णु और महेश को इस सृष्टि की रचना एवं विनाश अर्थात संचालन के लिए उत्तरदायी माना जाता है। इन तीनों ही देवताओं को एक साथ त्रिदेव की उपाधि दी गई है। शंकर या महादेव सबसे महत्वपूर्ण देवताओं में से एक हैं। इन्हें देवों के देव महादेव भी कहते हैं, इन्हें भोलेनाथ कहते हैं, शंकर कहते हैं, महेश कहते हैं, नीलकंठ कहते हैं। बहुत से नामों से इन्हें जाना जाता है। तंत्र साधना में इन्हें भैरव के नाम से भी जाना जाता है। शंकर जी सौम्य और रौद्र रूप दोनों रूपों के लिए विख्यात हैं। शिव का अर्थ यद्यपि कल्याणकारी माना गया है, लेकिन वे हमेशा लय और प्रलय दोनों को अपने अधीन किए हुए हैं। इन्हें देवों का देव महादेव कहा जाता है। वेद में इनका नाम रुद्र है। इनकी अर्धांगिनी का नाम पार्वती है। इनके पुत्र कार्तिकेय और गणेश हैं तथा पुत्री अशोक सुंदरी है। महाशिवरात्रि को गौरी शंकर की शादी के रूप में मनाया जाता है और इसे शिव और शक्ति के मिलन का एक महान और पवित्र पर्व माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना जाता है कि महाशिवरात्रि के दिन से सृष्टि का प्रारंभ हुआ था। गरुड़ पुराण, स्कंद पुराण, पद्म पुराण, अग्नि पुराण आदि में शिवरात्रि का वर्णन मिलता है। कहते हैं कि शिवरात्रि के दिन जो व्यक्ति बिल्व पत्तियों से शिव की पूजा करता है और रात के समय जाकर भगवान के मंत्रों का जाप करता है, उसे भगवान शिव आनंद और मोक्ष दोनों चीजें प्रदान करते हैं। ईशान संहिता में बताया गया है कि फागुन कृष्ण चतुर्दशी को महान शीतकाल में आदिदेव भगवान शिव करोड़ों सूर्यों के समान प्रभाव वाले लिंग के रूप में प्रकट हुए थे। मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि हिंदू पंचांग के अनुसार साल 2023 में 18 फरवरी शनिवार के दिन महाशिवरात्रि का त्योहार जो है वो मनाया जाएगा और इस दिन महाशिवरात्रि बहुत ही शुभ मुहूर्त में पड़ रही है। मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि महाशिवरात्रि जो है वो 18 फरवरी शनिवार को पड़ रही है और निशीत काल का जो पूजा का मुहूर्त है वो तड़के 19 फरवरी को तड़के यानी बारह बज के रात के अर्धरात्रि बारह बज के सोलह मिनट से, जिसको क्योंकि 18 तारीख को 12 बजे के बाद नया दिन मान लिया जाता है, तो 19 फरवरी को तड़के बारह बज के सोलह मिनट से दोपहर एक बजकर छह मिनट तक जो है वो निशीत काल का पूर्ण मुहूर्त रहेगा, पूजा का मुहूर्त रहेगा। निशीत काल पूजा की जो समय अवधि है वो 50 मिनट रहेगी। महाशिवरात्रि पारण मुहूर्त जो है वो 19 फरवरी को सुबह छह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर तीन बजकर तैतीस मिनट तक, और रात्रि का प्रथम पहर पूजा समय जो है वो शाम छह बजकर तीस मिनट से नौ बजकर पैंतीस मिनट तक, और रात्रि द्वितीय पहर पूजा समय जो है वो दोपहर जो है वो नौ बजकर पैंतीस मिनट से तड़के बारह बजकर उनतालीस मिनट, और रात्रि तीसरा पहर जो पूजा समय है वो 19 फरवरी को तड़के बारह बजकर उनतालीस मिनट से तीन बजकर तैंतालीस मिनट तक, और रात्रि पहर पूजा का समय जो है वो 19 फरवरी सुबह तीन बजकर तैंतालीस मिनट से छह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। हिंदू धर्म में महाशिवरात्रि का विशेष महत्व है क्योंकि ये शिव और शक्ति के मिलन की रात है। इस दिन शिव भक्त अपने आराध्य का आशीर्वाद पाने के लिए व्रत रखने के साथ साथ जलाभिषेक करते हैं। इस दिन भोले बाबा की विधिवत पूजा के साथ जलाभिषेक करने से व्यक्ति को सभी दुखों से छुटकारा मिलता है, घर में खुशियां ही खुशियां आती हैं। मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि शिवरात्रि की पूजा विधि के बारे में अलग-अलग मत है। सनातन धर्म के अनुसार शिवलिंग स्नान के लिए रात्रि के प्रथम पहर में दूध, दूसरे प्रहर में दही, तीसरे प्रहर में धृत और चौथे पहर में मधु यानी शहद से स्नान कराना चाहिए। चारों प्रहर में शिवलिंग स्नान के लिए मंत्र भी हैं। प्रथम पहर में हरिंग ईशानाय नमः ये मंत्र है। दूसरे प्रहर में श्रींग अघोराय नमः, तीसरे प्रहर में हरिंग वामदेवाय नमः, चौथे प्रहर में हरिंग सद्यो जाताय नमः मंत्र का जो है वो ग्यारह जाप करना चाहिए। महाशिवरात्रि की पूजा विधि के बारे में मैं अपने दर्शकों को ये बताना चाहूंगा कि महाशिवरात्रि के दिन सबसे पहले शिवलिंग में चंदन के लेप लगाकर पंचामृत से स्नान कराना चाहिए। महाशिवरात्रि व्रत काल के दौरान मिट्टी के लोटे में पानी या दूध भरकर ऊपर से बेलपत्तर, आक, धतूरे के फूल, चावल आदि डालकर शिवलिंग पर चढ़ाने चाहिए। आसपास घर के अगर कोई शिव मंदिर नहीं है तो आप घर में ही मिट्टी का शिवलिंग बनाकर उनका पूजन कर सकते हैं। साथ ही शिव पुराण का पाठ और महामृत्युंजय मंत्र या शिव के पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप इस दिन करना चाहिए। शिव पूजा के बाद गोबर के उपलों की अग्नि जलाकर तिल, चावल और घी की मिश्रित आहुति देनी चाहिए। महाशिवरात्रि के दिन रात्रि जागरण का भी विधान है। मान्यता है कि जो भक्त ऐसा करते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। तो चलते चलते एक बार फिर से बता दूं, 18 फरवरी को भगवान शिव की कृपा बरसेगी। बहुत शुभ योग में महाशिवरात्रि है। मेरे पेज से जुड़े रहिए, इसे फॉलो करते रहिए। मैं गुरमीत बेदी।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।